जो हाथ उठाकर नभ के तारे तोड लेते हैं, अपने एक इशारे से बहती हुई धारा मोड देते हैं, बहुत कम होते हैं ऐसे इनसान दुनिया में, जो नजर उठाते हैं, तो दिल के रिष्ट जोड देते हैं। जगदीश कमार कुछ ऐसे ही व्यक्तित्व के मालिक हैं, जो राजस्तान के शेखाबटी क्षेत्र के, सिकर जिले के भागलवा ग्राम के रहने वाले हैं। पर इनकी आर्थिक स्थिती ठीक नहीं थी, और इनकी पत्नी की सहत भी ठीक नहीं रहती थी। तीन बच्चों की पढ़ाई और फिर कहते हैं के मुसीवत आती है तो अकेले नहीं आती। बड़े चाचा, जिनका जीवन में बहुत सहारा था, अचानक चल बसे। घर का सारा बोज इनके कंधों पर आपड़ा। उस समय इनके मन में पार्ट टाइम काम करने का विचार आया। ताकि हर जिम्यदारी इमानदारी से निभाई जा सके। इनका मनवल और आस्ता ही थी के एक दिन इनकी मुलाकात डॉक्टर कमल से हुई। डॉक्टर कमल ने इन्हें I.M.C. कंपनी की हेल्थ किट दी जिससे जगदीज जी को स्वास लाब हुआ और वे तन मन से I.M.C. कंपनी के प्रती समर्पित हो गए। आज इनके सारे सपने साकार हो रहे हैं। जगदीज जी अपनी काम्याबी के पीछे शिरी अजयमान जी का भी बहुत बड़ा हाथ मांगते हैं। जिनके मार्ग दर्शन से आज वो शुन्ने से शिकर तक पहुंचे हैं। इन्होंने बहुत ही कम समय में चेर्मेन लेवल प्राप्त किया है। और आज वो लाखों ही न कमा रहे हैं।